गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स आज हम डीजाइन आप स्टील के बारे में स्टुडी करने चलने हैं जो कि यह आपका थर्ड क्लास है इसके पहले दो क्लास आपको पढ़ा दिया गया है तो जो हमला आज का टॉपिक हो रही है रिवेटेट जॉइंट रिवेटेट टाइपस आफ जॉइंट्स कनेक्सन डिफिनिशन तो आज का जो हमारा टॉपिक है वह है जोडों की विफलता फेलेवर आफ जॉइंट कि मतलब हमारी जो रिवेटेट होते हैं कितने प्रकार से वो फेल कर सकते हैं कितने प्रकार से वो फेल कर सकते हैं तो इसमें हमारा फे जो करता है वो तीन प्रकार से फेल हो सकता है या तो तनन विफलता हो सकती है दूसरा अप्रूपन विफलता तीसरा आपका धारन विफलता या हमारा ज्यादा फोर्स लगने पर प्लेट कट जाएगी तो रिवेट अलग हो जाएगा या प्लेट के साथ रिवेट एक तरफ आ निकल जाता है तो इस प्रकार से हमारा तीन failure होता है तो तीनों के बारे में हम अलग-अलग study करेंगे यह क्योंकि इस पर failure of joint पर आपका numerical very important है जो कि आपके paper में आता है तो हम लोग तीनों के बारे में बारी-बारी से study करेंगे पहला हम चलते देखते हैं आपका Tension Failure क्या है तनन विफलता जब तनन प्रतिबल कामान बढ़ाने पर प्लेट एक निश्चित सीमा तक सहन कर सकती है तो पुरान प्लेट फट जा दिए से आपका यहां पिता इसमें जब आप जाती हमारा प्लेट फट गया तो रिवेट हमारा निकल जा गया है कि stress बराबर होता है force upon area stress बराबर होता है force upon area अगर मुझे फोर्स निकालना है तो क्या हो जाएगा stress into area stress into area तो देखते हैं प्लेट का बीसी कार्ट पर 6 तरफल गुड़े तनन प्रतिबल तो इसमें से क्या होगा P माइनस आधा डी इधर हो जाएगा आधा डी इधर हो दिए प्पी माइननस डी इंटू टी इंटू इकवल Ft हमारा यह निकल गया tension failure अगला हमारा shear failure कि जोड़ पर Άरह बल की जोड़ पर आरह बल की रिवेट काटने की प्रब्रित होती है जोड़ पर आ रहे बल कि रिवेट काटने की प्रब्रित होती है इससे हम क्या बोलते हैं सीयर फेलेवर बोलते हैं क्या बोलेंगे इसको सीयर फेलेवर बोलते हैं इसमें कहाने हैं कि rivaat कट जाएंगा थल प्लेट अलग हो जाती हैं इस प्रकार की विफलता अप्रूपन विफलता कहला तीजिसे इसमें देखे री जाम आपको डायराम रतायघ गया है यहां आधा रिवेत आपका कट के इधर हो गया है इस प्रकार से मारा जो निकालते है hela प्रूपन सामर्थ, तो रिवेट का छेत्रफल गुड़े अप्रूपन प्रतिवल, तो रिवेट छेत्रफल जवाब के निकलेगा, πाई y4 d square into fs, fs आपका अप्रूपन प्रतिवल है, इस पकार से आपका अप्रूपन सामर्थ निकल गया, थर्ड में हमला आता है bearing failure जिसमें आपका load ज्यादा पढ़ने पर हमारा रिवेट का होता है, तेडा होकर के निकल जाता है, इस पकार से पीवी बराबर जो फार्मला होता है, d into t into fv, dt आपका area हो गया, यह भी आपका धारन प्रतिवाल हो गया, इस पकार से bearing failure होता है, पीवी बराबर, d into t into fv, ठीक है, अब अगला जो हमारा heading है, strength of joint, जोड की सामर्थ, यदि आप लोग तरन सामर्थ, अपरूपन सामर्थ, धारन सामर्थ अकर निकाल लेते हैं, तो जोड की सामर्थ निकालना बहुत easy होता है, बहुत ही आसान होता है, तो जोड की सामर्थ होता क्या है, ps तथा pv, तथा pt में, ज जिस सामर्थ का मान नियुनतम होता है, तो जो आप तीनों पहलो उपर निकालें है, ps, pv, pt, उसमें जिसका मान नियुनतम होता है, उसे ही रिवेट की जोड सामर्थ कहते हैं, रिवेट की जोड सामर्थ क्या कहेंगे, ps, pv, तथा pt में, जिसका मान नियुनतम होगा, उस से रिवेट की जोड सामर्थ कहते हैं ठीक है तुम्हारा इसमें एक छोड़ा साही जामपल हम ले लेतें इसका कि एक सिंगल रिवेट लैप जॉइंट में 16 mm तथा 20 mm थिकनेस की प्लेट 24 mm डाया के रिवेट द्वारा जोड़ी गई है यदि रिवेट पीछ 55 mm हो तो इस इसके पहले जब बता दिया गया है इसके पहले जब बताया थे हम ग्रास डाया और नालमन डाया में तो ग्रास डाया जब निकालते हैं उसमें क्या करते हैं जब 25 से कम होता है तो इसमें क्या करते हैं 1.5 mm, एक है 15 से जङादा हमारा ढया होता है उसमें 2 mm का अड करते हैं । इसमें क्या करेंद का टो इसमें हमारा क्राश ढाया 25.5 mm 25.5 mm अब देखें टी कमारा 16 mm और 28 mm दो दिया हुआ है तो इसमें इस प्लेट की मूटाइब पतलीately होती है उसे हम T के रूप में calculate करते हैं क्योंकि हमारे IS code ने निर्धार्ट किया है तो T कमान हमारा होगा 16 अब यहां सम्निकालते हैं Tensile Strength क्या निकालेंगे Tensile Strength Tensile Strength क्या होता है आपको बताया क्या पहले फार्मूला PT ब्रावर होता P-D into T into FD तो P कमान D कमान T सब कमान रख देंगे हमारा हलो कर आजाएगा 188.8 किलो न्यूटन यह आपको साल्ब करने के बाद आएगा यह आपको करना पड़ेगा इस प्रकार से Sear Strength जो हमारा हलो करने के बाद आता है फार्मूलाफ 5Y4D स्कॉर इंटू या फेस इससे यहाँ साल करेंगे तो हमारा 45.96 किलो मिट न आ जाता है लास्ट हमारा जो होता है वेरिंग स्ट्रेंथ वो PB बरावर होता है D into T into FB इसमें आप मान रख कर खल करेंगे तो 110 मतलो 16 आएगा इस पकार से हमारा जोड़ी सामर्था को बताया गया है कि PS, PB तथा PT में जिसका मान नियुनतम होगा उसे क्या करते हैं जोड़ी हम सामर्थ कहते हैं तो 10 आप जोइंट हमारा हो गया तिरो में क्या कम है? 45.96 का मान हमारा सबसे जब कम है यह हमारा 10 आप जोइंट यह हमारा एंस्वर हो गया इस प्रकार से आपको इस पर जो भी नुमेर कलोंगे आपको लगाना है बस आज के लिए आपका इतना ही रहेगा ओके थाइंक ग्लास